Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का नेक्स्ट लेक्चर, जो कि चैप्टर नंबर फाइव से चल रहा है हमारा pharmaceutical dosage form, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं liquid oral preparation. हमने इससे पहले पढ़ा था टैबलेट और कैप्सूल, वो सॉलिड थे। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? लिक्विड, जैसे सिरप वगैरह है, ड्रॉप्स वगैरह हैं, ठीक है, इनके बारे में। आज के टॉपिक में हमारे पास क्या रहेगा? liquid oral preparation, इनका इंट्रो रहेगा और साथ साथ में जो सोल्यूशन हमारी पहली हेडिंग है इसके अंदर उसको हम लोग डिटेल में समझेंगे। तो देखते हैं फटाफट liquid oral preparation, इसमें से अच्छी तरह से आप लोग वाकिफ हो, बस हमको समझना है कि इसके अंदर चीजें क्या-क्या आती हैं जो हमको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखनी है या समझनी है। तो ओरल लिक्विड्स, ओरल मतलब जो लिक्विड्स हम लोग अपने, जिसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहेगा, माउथ, मुंह के थ्रू हम लोग जिस सिरप या लिक्विड को पिएंगे वो हमारा क्या रहता है, ओरल लिक्विड्स। क्लियर है? Oral liquids are homogeneous liquid. बेटा मार्क करेंगे वर्ड को। होमोजीनियस मतलब होता है एक तार। एक तार से क्या मतलब है? जैसे कि एक उदाहरण लें अगर हम लोग कि एक पानी ले लो, ठीक है, और पानी के अंदर तुमने क्या कर दिया, सपोज थोड़ी देर के लिए क्या डाल दिया, एक नमक डाला, नमक डाल दिया तुमने, ठीक है, और जब तुमने नमक डाल दिया और उसको छोड़ दिया, तुमने नमक को डाल के, नमक ले ली या चीनी ले ली, डाल के छोड़ दिया, तो तुम लोग क्या देखते हो, या कई बार तुम लोगों ने जब चाय पी होगी या दूध पिया होगा तो उसमें चीनी डाल देते हो, चीनी डाल दिया, चीनी डालने के बाद तुम थोड़ा सा हिलाते हो और फिर छोड़ देते हो, हल्का मीठा लगता है। लेकिन जब तुम पूरा दूध पी रहे होते हो, पी रहे होते हो, पी रहे होते हो, लेकिन लास्ट का जो दूध पीते हो, जो नीचे का बचा वो बहुत ज्यादा मीठा होता है। होता है ऐसा? होता है ना। या चाय में कई बार चीनी अलग से डालते हो तो नीचे की जो लास्ट का घूंट पीते हो वो बहुत ज्यादा मीठा हो जाता है। तो यानी कि तुम्हारी चीनी पूरी तरीके से एक तार नहीं घुली थी, ठीक है, और जब एक तार घुल जाती तो हम लोग कहते हैं होमोजीनियस, यानी कि चाहे हम यहां से घूंट पिए या आखिरी घूंट पिए, हमें मीठापन एक जैसा लगेगा, तो हम लोग क्या कहते हैं, होमोजीनियस। बात क्लियर होगी? होमोजीनियस मतलब, अब यहां पे क्या है, होमोजीनियस का मतलब है कि हमारी जो दवा है, चाहे हम यहां से उठा लें सिरप, चाहे हम यहां से उठा लें सिरप, कहीं से भी उठाए, हमारी दवा की क्वांटिटी सेम रहेगी। Clear? That is the homogeneous, एक तार, ठीक है, ठीक है। होमोजीनियस लिक्विड preparation होती है तो होमोजीनियस वर्ड बार बार आने वाला है, दिमाग में सेट रखेंगे इसको। यूजुअली कंसिस्टिंग ऑफ, यहां पर सोल्यूशन हो सकता है, इमल्सन हो सकता है, सस्पेंशन हो सकता है। अब थोड़ा सा मैं बात बता दूं, बच्चे लोग यहां थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, इमल्सन सस्पेंशन। एक्चुअली थोड़ी सी अगर तुम लोगों को केमिस्ट्री पता हो, जो मिक्सचर होते हैं, मिक्सचर को हम लोग अलग अलग कैटेगरी में तोड़ लेते हैं, है ना। जैसे कि ट्रू सॉल्यूशन या सॉल्यूशन बोल देते हैं। ट्रू सॉल्यूशन को सिंपली हम लोग सॉल्यूशन बोल सकते हैं, ठीक है। दूसरा अपने पास क्या आ गया, इमल्सन्स आ जाते हैं, ठीक है, और क्या आ जाएंगे, सस्पेंशन आ जाएंगे, ये सब मिक्सचर हैं, मिक्सचर्स की कैटेगरीज हैं, है ना। और या फिर हमारे पास क्या आते हैं, कोलॉइड्स आ जाते हैं, जिसको तुम लोग अभी तक क्या है मिक्सचर के अंदर पढ़ते हुए आए होगे कि मिक्सचर केमिस्ट्री में है ना, दो चीजों को मिला दो तो मिक्सचर बन जाता है। और जब वो दो चीजें लिक्विड फॉर्म में हो तो हम लोग क्या बोल देंगे उसे, सिंपली सॉल्यूशन बोल देते हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं, हमारे पास क्या है, सॉल्यूशन है, इमल्शन है, सस्पेंशन है, इन तीनों में डिफरेंस क्या है वो थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग, फिर हम अपना आगे बढ़ते हैं। अब जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन का मतलब क्या होता है समझा दूं सिंपल सा। तुमने एक ग्लास लिया, ग्लास में क्या डाला, कुछ चीनी के या नमक के दाने डाल दिए और तुमने उसे खूब हिला दिया, हिलाया हिलाया हिलाया, जो शुरुआत में नमक अलग-अलग दिख रहा था या चीनी के दाने दिख रहे थे, अब तुम कांच का ग्लास है उसमें आर पार देखने की कोशिश करते हो तो तुम्हें ऐसा लगता है कि दूर से रखा हुआ देखोगे तो केवल पानी नजर आएगा, उसके अंदर सॉल्यूट नजर नहीं आएगा। ये जो वाटर था इसके अंदर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट, और जो मिलाया है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। शुरुआत में जब नमक के नमक डाल दोगे उसके अंदर तो नमक और पानी थोड़ा सा चमकता है, नमक अलग चमक रहा है, पानी अलग चमक रहा है, ठीक है। लेकिन जब खूब सारा हिला देते हो तो नमक पूरी तरीके से घुल जाता है। फिर तो अगर तुमने कोई ग्लास दूर रखा हुआ है तो तुम पहचान नहीं सकते हो कि इसके अंदर कोई चीज मिलाई हुई है कि नहीं मिलाई हुई है। ऐसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन बोल देते हैं। बात समझ में आ गई। इमल्सन की बात करें, इमल्सन कैसे बनता है, ऑयल और वाटर से। या तो हम ऑयल को वाटर में मिलाते हैं या वाटर को ऑयल में मिलाते हैं। अब पानी और तेल को मिलाने का क्या फंडा है, इसका एक सबसे उ-, अच्छा उदाहरण है जो कि क्या तुम लोगों के घरों में जो मक्खन होता है वो क्या है, इमल्सन है। तुम लोग जो आइसक्रीम खा रहे हो वो क्या है, इमल्सन है। उसमें इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। पानी और तेल कभी चिपकते नहीं आपस में, हमें पता है, तो इमल्सिफाइंग एजेंट होते हैं, वो पानी और तेल को आपस में क्या करते हैं, चिपका देते हैं और फिर एक क्रीम जैसी चीज निकल के बाहर आती है। क्लियर है? तो ऑयल और वाटर का इस्तेमाल होगा तो इमल्सन मार्क कर लेंगे, ये वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकता है। सस्पेंशन, सस्पेंशन सिंपल देखा भी होगा, पानी लो, पानी के अंदर क्या डाल दो, वाटर, वाटर के अंदर क्या डाल दो, सैंड। ठीक है, सपोज एक सीसी ले लो, उसके अंदर क्या डाल दिया, सैंड डाल दिया, तो तुम लोग देखोगे सैंड नीचे बैठ गई है या इसके नीचे सैंड बैठ गई है, फिर तुम इसको हिला दोगे तो सैंड फिर से पूरे पानी में तैरना स्टार्ट कर देती है। तो जितने भी सस्पेंशन वाले क्या होते हैं, लिक्विड प्रिपरेशन होती है, उस पर हमेशा लिखा रहता है शेक वेल बिफोर यूज। क्या लिखा रहता है, Shake well before use, यानी कि यूज करने से पहले अच्छे से हिला लें। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने बताया जो रेत है थोड़ी देर बाद क्या होगी, नीचे बैठ जाएगी और ऊपर केवल क्या है, पानी पानी है। अगर दवा भी, दवा के अंदर भी क्या होता है, जो सस्पेंशन होती है उसमें जो पाउडर होते हैं, मेडिसिन होती है, वो नीचे बैठ जाती है। अच्छे से हिलाओगे नहीं अगर तो वो दवा ऊपर नहीं आएगी और जब तुम ऊपर उसको दवा को पियोगे तो वो असर भी नहीं करेगी, केवल पानी पानी पी लोगे, यानी कि जो बेस होता है हमारा सिरपी बेस, केवल वो पी जाओगे। तो इसीलिए सस्पेंशन में दवा तैरती हुई नजर आती है, सस्पेंशन में दवा तैरती हुई नजर आती है। जिस तरीके से पानी के अंदर रेत तैरती हुई नजर आती है, उसी तरह सस्पेंशन जो हमारे पास प्रिपरेशन होती है, लिक्विड प्रिपरेशन, उसमें जो मेडिसिन होती है तैरती हुई नजर आती है। फिर कोलाइड्स, ये अपने कोर्स में नहीं है तो इसको अभी हम नहीं देखेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई, सोल्यूशन, इमल्सन और सस्पेंशन। आगे आते हैं, ऑफ वन और मोर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, ठीक है ना। क्या कह रहा है ये, होमोजीनियस लिक्विड प्रिपरेशन होती है एक तार। मैंने कहा ना कहीं से भी, जैसे मान लो चाहे हमारा इमल्सन हो चाहे सस्पेंशन हो, कहीं से भी हम सिरप पियेंगे तो उसके अंदर उतनी मेडिसिन मिलेगी, चाहे हम सिरप यहां से ले लें, चाहे यहां से ले लें, चाहे यहां से ले लें। तो होमोजीनियस, ये सबके सब क्या होमोजीनियस होने चाहिए। और इसके अंदर एक या दो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, है ना। कई बार सिरप के अंदर दो दो केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, है ना, कई बार तीन तीन होते हैं, कई बार सिंगल भी होता है। तो एक या एक से अधिक एक्टिव इंग्रेडिएंट मतलब जो हमारा फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है, जो हमारा मेन केमिकल है, in a suitable liquid base. Liquid base का क्या मतलब है? ये बार बार टर्म आने वाला बेटा, बेस। बेस का मतलब जिस चीज के अंदर हम लोग दवाइयां, जो हमारा केमिकल है, उसको मिला रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बेस। जनरली बेस कैसा होता है? सिरप ही होता है। सिरप ही मतलब मीठा रहेगा, मीठे वाला जो पानी के अंदर चीनी डाल दो तो मीठा हो गया, तो वो बन गया सिरप। ज्यादातर इस तरह का जो हमारा सॉल्वेंट, जो एक तरह से लिक्विड बेस का मतलब हम बात कर रहे हैं सॉल्वेंट की। किसकी बात कर रहे हैं? सॉल्वेंट की। जब एक सॉल्वेंट है हमारा जिसके अंदर हमने चीजों को डाल दिया है, तो वो हमारा क्या हो गया? लिक्विड बेस हो गया, है ना। तो बेस एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, अभी देखेंगे, ठीक है, उसको समझेंगे। तो बेस का मतलब सिंपली क्या है, जिस चीज के अंदर हम लोग अपनी चीजों को घोल रहे हैं वो क्या कहलाता है? बेस कहलाएगा। क्लियर है? बार बार बेस की बात होने वाली है यहां पर। आगे आते हैं, they are prepared for oral administration either as such और आफ्टर डाइल्यूशन, ठीक है ना। इनको ओरल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बनाया जाता है, या तो हम इसको डायरेक्ट ले सकते हैं या फिर डाइल्यूट करके। कई बार होता है ना कि एक ढक्कन लो, उसे एक गिलास पानी में डालो और फिर पियो। तो जब हमने एक गिलास पानी के अंदर वो एक ढक्कन डाला है सिरप का या लिक्विड का, तो वो क्या हो गया है? डाइल्यूट हो गया है। तो इसको दोनों तरीके से ले सकते हैं, या तो डायरेक्ट ढक्कन में लिया पी गए, या ढक्कन में लेके पानी में डाला डाइल्यूट हो गया तब लिया।
They may contain other substances such as suitable dispersing, solubilizing और वेटिंग एजेंट। ठीक है, हो सकता है इसके अंदर ये जब उसको बनाते हैं हम लोग तो उसके अंदर ये सारी चीजें हो सकती हैं जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डालते हैं ताकि वो अच्छे से घुल जाए, सॉल्युबल हो जाए, वेट हो जाए अच्छे से, तो इनका सब्सटेंस का यूज उसके अंदर हो सकता है। इमल्सिफाइंग एजेंट, इमल्सिफाइंग कब जरूरत पड़ेगी? जब हम लोग इमल्सन का यूज करते हैं ताकि ऑयल और वाटर आपस में अच्छे से चिपक जाए। ठीक है ना, ऑयल और वाटर को चिपका, चिपकाने के लिए जो केमिकल यूज होते हैं दैट इज इमल्सिफाइंग एजेंट। कभी तुम लोगों ने गौर किया है, आइसक्रीम खाते हो या रख दे दो तो और आइसक्रीम अगर खराब होने पे आ जाओ, आ जाए तो तेल अलग नजर आएगा, पानी अलग नजर आता है, यानी कि उन दोनों ने आपस में साथ छोड़ दिया है। इसका मतलब वहां पे इमल्सिफाइंग एजेंट काम करना बंद कर दिया। ठीक है, स्टेबलाइजिंग एजेंट जो स्टेबल करके रखेगा उससे, सस्पेंडिंग एजेंट, सस्पेंडिंग एजेंट क्या करते हैं, जो कि हमारे केमिकल इंग्रेडिएंट्स हैं उनको सस्पेंड करेगा, जिससे कि अच्छे से काफी थोड़ा देर तक तैरते रहें। ये जैसे रेत होती है, रेत को हिला दो तुरंत बैठ जाती है, इतना नहीं, कम से कम हमने हिलाया है फिर ढक्कन खोलेंगे फिर सिरप डालेंगे, इतनी देर कम से कम हमारी मेडिसिन हवा में तैरती रहे। Thickening agent and anti microbials कई बार डालते हैं ताकि उसके अंदर कोई माइक्रोब्स ग्रो ना करे, फॉर प्रिजर्वेशन। ये सारी चीजें किस, अच्छा एंटी माइक्रोबियल किस लिए डालते हैं? प्रिजर्वेशन के लिए, यानी कि प्रिजर्वेटिव की तरह इस्तेमाल होता है। ठीक है, प्रिजर्वेटिव हम लोग पढ़ भी चुके हैं। तो ये जनरल बातें थी इसके बारे में। They may also contain suitable sweetening agent, है ना, मीठा करने के लिए कुछ चीज हो सकती है, फ्लेवरिंग एजेंट भी हो सकते हैं इसके अंदर, and permitted colouring agent. Permitted मतलब जो अलाउड है, पढ़ चुके हैं हम लोग कलरिंग एजेंट के बारे में पहले। ठीक है, अब क्लासिफिकेशन की बात करें अगर, तो ओरल लिक्विड डोसेज फॉर्म को दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं, एक होता है मोनोफेजिक और एक होता है बाइफेजिक। ठीक है, ये तुमको समझना है बेटा। मोनोफेजिक में सिंपल क्या है, इसको ऐसे समझ लो, सिंपल एक होगा सॉल्वेंट, ठीक है, यानी कि सिंपल समझ लो कि हमने ग्लास लिया, इसके अंदर क्या डाल दिया, पानी डाल लिया, वाटर, और इसके अंदर हमने सॉल्यूट डाल दिया, सॉल्यूट मतलब अपना कोई केमिकल। तो हमारे पास क्या है, मोनोफेजिक, या हम इसको यूं समझ सकते हैं कि हमको यहां पर जो मोनोफेजिक है, इसके अंदर ना हमको दो परतें नहीं दिखाई पड़ती हैं, बिल्कुल एक तार चीजें दिखाई पड़ती हैं। ठीक है, मतलब सॉल्यूशन के अंदर कोई चीज मिली हुई है ऐसा समझ में नहीं आता है। फिर आता है बाइफेजिक, यानी कि हम एक तरह से कह सकते हैं यहाँ पे दो चीजें, दो अलग-अलग सॉल्वेंट को मिक्स कर रहे हैं, दो अलग-अलग चीजों को मिक्स कर रहे हैं। ठीक है, या समझने के लिए हम ऐसे करते हैं, अच्छा यहाँ पे भी दो अलग-अलग चीजों को मिक्स कर रहे हैं नो डाउट, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास, जैसे कि, बाइफेजिक में क्या हो जाएगा, फेज, दो फेज हमें एक तरह से हम कह सकते हैं कि अलग-अलग नजर में आएंगे। जैसे कि अगर मैं बात करूं सस्पेंशन की, तो हमें सस्पेंशन में ये जो बेस होता है ये अलग नजर आ रहा है और जो इसके अंदर की मेडिसिन है वो अलग नजर आ रही है, तो हम लोग कहते हैं उसको क्या, बाइफेजिक। समझने के लिए बात बता दी मैंने कि मोनोफेजिक और बाइफेजिक क्या है चीजें। मोनोफेजिक में क्या है, हमें पूरा एक फेज नजर आएगा कि हाँ कोई एक ही चीज है, जैसे कि नमक पानी में घोला और अब केवल पानी, ऐसा लग रहा है कि केवल पानी पानी है, मोनोफेजिक। हमने पानी में रेत डाल दी, अब हमें दो चीजें दिखाई पड़ रही हैं, पानी भी दिखाई पड़ रहा है और रेत भी दिखाई पड़ रही है, बाइफेजिक।
क्लियर? दो चीजें अलग-अलग दिखाई पड़ेंगी तो हमारे पास क्या हो जाएगा, बायफेजिक हो जाएंगी चीजें। आगे आए तो सस्पेंशन में क्या रहता है, सॉलिड को लिक्विड में डालते हैं, और इमल्सन में क्या रहता है, लिक्विड इन लिक्विड रहता है। अब इसको आगे थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं हम लोग। इसके एग्जाम्पल क्या है, solutions, simple solutions, drop, syrup, linctus, elixirs, ठीक है ना। और सस्पेंशन और ये सिरप होते हैं सस्पेंशन के कुछ, इमल्सन के भी कुछ आएंगे, अभी हम लोग देखेंगे उसको। तो देखो सिरप क्या है, अब ये डेफिनेशंस आ गई यहाँ पर, क्या आ गई, डेफिनेशंस, जो कि very important one marks question में आता है। तो मेरे ख्याल से चीजें समझ में आ गई होंगी क्या है। तो सिरप क्या है, एक विस्कस, थोड़ा सा गाढ़ा ओरल लिक्विड होता है, थोड़ा सा गाढ़ा लिक्विड होता है, that contains one और मोर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, जिसके अंदर एक या दो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स मतलब केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो हमारी बॉडी में जाकर के फार्माकोलॉजिकल एक्शन दिखाएंगे, उनको हम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स कहते हैं इन अ सॉल्यूशन। अच्छा, सॉल्यूशन ये सारे ही हैं, सॉल्यूशन ये सारे सब सॉल्यूशन ही हैं, ठीक है। मैंने कहा ना सब उसी के पार्ट हैं सॉल्यूशन के, एक तरह से कह लो कि मिक्सचर के पार्ट हैं। अब सॉल्यूशन में एक होता है ट्रू सॉल्यूशन, एक होता है सस्पेंशन सॉल्यूशन, एक होता है हमारे पास इमल्सन सॉल्यूशन, तो है सब सॉल्यूशन ही, ठीक है ना, कंफ्यूज मत कर जाना, ठीक है। अब the base generally contain large amount of sucrose, ठीक है, जो बेस होता है उसमें क्या होता है, सक्रोज होता है ज्यादातर, पानी में सक्रोज डाल देते हैं और बेस हमारा तैयार हो जाता है, उसके अंदर हम अपना केमिकल्स मिलाते हैं फिर, ठीक है। अदर शुगर या सक्रोज हो सकता है या कोई दूसरी शुगर हो सकती है या कुछ स्वीटनिंग एजेंट हो सकते हैं, ताकि जब पिए तो वो दवा कड़वी ना लगे। सिरप में कंटेन इथेनॉल, उसके अंदर इथेनॉल हो सकता है एज अ प्रिजर्वेटिव और एज सॉल्वेंट फॉर फ्लेवर्स, ठीक है। इथेनॉल का इस्तेमाल यहां हो सकता है, मेनली इसका प्रिजर्वेटिव के तौर पे किया जाता है। Anti microbial agents may also be added to syrup to maintain the microbial quality of preparation, ठीक है। एंटी माइक्रोबियल्स को भी कई बार ऐड किया जाता है जिससे कि उसके अंदर एंटी माइक्रोबियल ग्रोथ ना हो, क्योंकि भाई हमने बेस कैसा है, सिरप ही है, सिरप, सिरप बोलते ही समझ जाना बेस हमारा कैसा है, मीठा है, ठीक है ना। तो जो हमारा सक्रोज है या जो हमने शुगर डाल रहे हैं वहां पे माइक्रोब्स ग्रो कर सकते हैं, तो एंटी माइक्रोबियल का भी इस्तेमाल होता है। Now oral suspension, an oral liquid that contains one और more active ingredients suspended in suitable base. Suspended, suspended का मतलब मैंने जैसे बताया पानी के अंदर रेत का तैरना, दैट इज कॉल्ड सस्पेंशन, ठीक है। जब पानी के अंदर रेत तैरती है उसको हम सस्पेंशन कहते हैं, और सस्पेंडेड, सस्पेंडेड मतलब वो तैर रही है, ठीक है। आगे आते हैं, ओरल सस्पेंशन हो गया, oral solutions, an oral liquid that contain one और more active ingredient dissolved in suitable base, ठीक है। ओरल सॉल्यूशन सिंपल है, हम लोग एक्टिव इंग्रेडिएंट लिया और सुटेबल बेस में क्या कर दिया, डिसॉल्व कर दिया। सस्पेंशन में वो सस्पेंड कर रहे होंगे मतलब तैर रहे होंगे।
Oral drop an oral liquid that is prepared to take a small quantity with the help of a suitable measuring device such as dropper. तो एक ऐसा ओरल लिक्विड तैयार कराना जहां पे हम लोग बहुत छोटी सी क्वांटिटी लेते हैं, ड्रॉप बाय ड्रॉप मुंह में डालते हैं, बच्चे के मुंह में डालते हैं ड्रॉप बाय ड्रॉप, ठीक है ना। कुछ इस पे, अ, मेजरिंग डिवाइस रख देते हैं उसके अंदर, सिरप के अंदर ड्रॉपर रख देते हैं, जिससे कि आप नाप करके एक एम एल दो एम एल जो है उतनी दवाई ले सके। Oral emulsions and oral liquid that contain one or more active ingredient that are unstable in the water phase, यानी कि वो जो दो अलग अलग कंटेंट हैं अगर हम उसको पानी में डाल देंगे तो वो अनस्टेबल हैं, मिले मिक्स नहीं होंगे। अनस्टेबल का मतलब मिक्स नहीं होंगे वो, ठीक है। And is, uh, stabilized oil in water dispersion, ठीक है। ये किसमें स्टेबलाइज होंगे, अगर केमिस्ट्री पढ़ रखी है, हम लोग ऑयल को पानी में डाल दें, मतलब ऑयल इन वाटर का इमल्सन बनाएं और उसके अंदर अगर हम इस एक्टिव कंस्टिट्यूएंट को डालते हैं तो ये स्टेबल हो जाते हैं, ठीक है। तो and is stabilized in oil in water dispersion either or both phase of the preparation may contain dissolved solids. अब हो क्या सकता है, इसको थोड़ा समझते हैं हम लोग, यहाँ थोड़ा सा आपको दिक्कत आ सकती है। सपोज इमेजिन करो, हम्म, हम्म, ठीक है, ये अपना एक ऐसे समझो, ठीक है, ये सपोज ऑयल है और ये क्या है, वाटर है, ठीक है। हमने क्या किया, इमल्सिफाइंग एजेंट, इनके बीच में क्या है, इनके बीच में क्या यूज किया है, इमल्सीफाइंग एजेंट। अब ये मत समझना कि हमने ऐसे पढ़ते हैं भाई, ऑयल लेते हैं, पानी लेते हैं, ठीक है, हमने क्या किया, इसके अंदर ऑयल डाल दिया, इसके अंदर वाटर भी डाल दिया और इसके अंदर क्या डाल दिया, इमल्सीफाइंग एजेंट, क्या डाल दिया, इमल्सीफाइंग एजेंट। अब हिला दिया अच्छे से, तो ऑयल और पानी इस तरीके से आपस में चिपक जाएंगे। अब जब ये आपस में चिपक गए हैं अच्छे से, तो अब क्या होता है, जो हमारा एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है, जो नॉर्मली ना तो ऑयल में डिजॉल्व हो रहा था ना पानी में डिजॉल्व हो रहा था, लेकिन जब ये ऑयल इन वाटर एक वो बन गया, ठीक है ना, ये मोटी सी परत बना दी है, तो अब ये मेरे पास क्या बनकर तैयार हो गया है, इमल्सन, ठीक है ना। तो होता क्या है कई बार, या तो अब जो इमल्सन बनकर तैयार हो गया है तो इसमें जो मेरा कॉन्स्टिट्यूएंट है आकर के क्या हो जाएगा, डिजॉल्व हो जाएगा। हो सकता है किसी एक में डिजॉल्व हो, हो सकता है आधा इसमें डिजॉल्व हो, आधा इसमें डिजॉल्व हो।
ठीक है, क्योंकि उसको दोनों चाहिए, ऑयल और वाटर दोनों चाहिए, तब जाकर के वो स्टेबल रह पा रहा है। ठीक है, तो तब जाकर के क्या है, वो स्टेबल रह पा रहा है। And oral liquid that contain one or more active ingredient that are unstable in water phase. पानी में तो डिजॉल्व हो ही नहीं पा रहे, अनस्टेबल है वो, खराब हो जाएंगे या कुछ भी हो जाएंगे। लेकिन जैसे ऑयल इन वाटर में हम एक इमल्सन तैयार कर देते हैं और उसके अंदर डिजॉल्व करते हैं, तो ये जो मेरा सोल्यूशन या मिक्सचर तैयार होता है इमल्सन वाला, इसमें ये स्टेबल है और अब हम इसका इस्तेमाल करेंगे। ठीक है ना। मिक्सचर की बात करें, an oral liquid containing one or more active ingredient suspended और डिस्पर्स्ड इन सुटेबल बेस। ठीक है, तो जनरल सी डेफिनेशन है सबकी, जो हल्का सा दिमाग लगा लोगे तो इजीली क्या है याद कर पाओगे। क्लियर है। तो इनकी डेफिनेशन मेरे समझना आसान है हमारे लिए। सस्पेंशन में सस्पेंडेड का इस्तेमाल कर देंगे, ओरल सोल्यूशन में सिंपल डिसॉल्व कर रहे हैं हम सुटेबल बेस में, ओरल ड्रॉप में भी हम लोग क्या कर रहे हैं स्मॉल क्वांटिटी ले रहे हैं। तो मेन मेन टर्म हमको सब पकड़ लेनी है बस कि डेफिनेशन सबकी सेम ही है, मेन मेन टर्म क्या लगा दें कि हमारा डेफिनेशन बन जाए। हर किसी में हम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को सुटेबल बेस में डाल रहे हैं, लेकिन उसके अलावा एक एक्स्ट्रा पॉइंट क्या लिखें कि डेफिनेशन बन जाए। ठीक है ना, जैसे यहाँ सस्पेंडेड हो गया, ठीक है, ओरल ड्रॉप में हमारा स्मॉल क्वांटिटी हो गया, तो एक एक वर्ड एक्स्ट्रा पकड़ लेना, बाद बाकी डेफिनेशन सब में क्या है ऑलमोस्ट सेम है। आगे आते हैं लिंक्टस। लिंक्टस क्या होता है? A viscous oral liquid that contain one or more active ingredient dissolved in suitable base data generally contain high concentration of sucrose और अदर शुगर। यहां पे क्या करेंगे, हाई कंसंट्रेशन, ये मार्क कर लेंगे। चीज वही है, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को सुटेबल बेस में डाला है, but high concentration of sucrose या अदर शुगर, उनका कंसंट्रेशन हाई होगा। एलिक्सिर्स क्या होंगे? Clear flavoured oral liquid containing one or more active ingredient dissolved in suitable base that contain a high proportion of sucrose and also contain ethanol 95% और डाइल्यूटेड इथेनॉल। इसके अंदर साथ साथ में क्या रहता है, इथेनॉल भी रहता है। ठीक है, तो इस तरीके से इनकी डेफिनेशन तुम लोगों को क्या करनी है, याद करनी है। वन मार्क्स में डेफिनेशन पूछी जाती है। फिर एक आता है ड्राई पाउडर, यही सारे अभी हम लोग डिटेल में भी देखेंगे, ये सारे टॉपिक हमारे डिटेल में भी हैं। ठीक है ना। Dry powder for suspension, dry powder for suspension are preparation of finally powder drug. Finally powder मतलब हमने एकदम बारीक करके महीन पीस लिया है। ठीक है, intended for suspension in liquid vehicle, जिसको हम लोग इंटेंडेड, इंटेंडेड मतलब हमारी मंशा है, हम चाहते हैं कि वो लिक्विड सस्पेंशन बनाए, ठीक है, इन लिक्विड व्हीकल्स के अंदर। यानी कि तुमने देखा होगा हमें बोतल मिलती है एक, कुछ सिरप आते हैं जिसमें पाउडर होता है, अलग से पानी मिलता है, पानी मिला देते हैं, हिला देते हैं, सस्पेंशन तैयार हो जाता है। That is dry powder, simple सी बात है। They are generally reconstituted with recommended volume of purified water. Reconstituted द्वारा से बनाना या उसको बनाना, पाउडर बनकर तैयार हो गया, हमको अलग दे दिया है, फिर उसे मेंशन रहता है कि बोतल में जहां पे मार्क, जहां तक बोतल में मार्क दे रखा है, देखा होगा तुम लोगों ने, कहते हैं कि यहाँ तक मार्क है तो यहाँ तक जो पानी है उसको मिलाइए या प्यूरिफाइड वाटर को मिला दीजिए, ठीक है ना, और फिर उसका यूज कीजिए। और dry mixture of antibiotic example है ये, एक ड्राई मिक्सचर जनरली क्या होते हैं, एंटीबायोटिक होते हैं, अमोक्सिलिन वगैरह का जो सिरप्स आते हैं, ड्राई पाउडर में अलग रहता है, पानी अलग रहता है, दोनों को मिला दो तो सिरप बन के तैयार हो जाता है। Ampicillin when mixed with one or more suitable buffers, preservative, stabilizers, sweetening agent and suspending agents suitable for। अब देखो जो हमने पाउडर तैयार किया है उसके अंदर क्या-क्या चीजें मौजूद हैं, preservative, stabilizer, sweetening agent, suspending agent, ये सब उसके अंदर मौजूद है पाउडर के अंदर, ठीक है। अब उसको रिकंस्टिट्यूशन के लिए तैयार कर दिया है और इसको हम लोग क्या कहते हैं, ड्राई पाउडर फॉर सस्पेंशन बोल देते हैं इसको। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, dry powder for suspension. Simple powder की बात कर लें, Uh, powders are usually prepared by uniformly mixing drug with or without diluent, bound, uh, binders, disintegrators or other suitable excipients by suitable method to produce a pulverized or finely granulated form. If necessary, coloring agent, aromatic agent, flavoring agent, etc. may be added. ठीक है ना, ये सिंपल पाउडर है जो हम लोग कई बार powder direct as a medicine के तौर पे लेते हैं अपना, ठीक है ना। तो ये सिंपल पाउडर है, इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, prepared by uniformly mixing drugs with और विदाउट डाइल्यूएंट्स। इसके अंदर हम लोग डाइल्यूएंट्स मिला सकते हैं, नहीं मिला सकते हैं, बाइंडर्स ऐड कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, मतलब तमाम चीजें हैं, ऐड जरूरत है तो करो, नहीं जरूरत है तो मत करो। ये सिंपल पाउडर्स हैं अपने, ठीक है ना, जो हम लोग डायरेक्ट खा लेते हैं। अब बात आती है हमारे पास, ये तो हमारे पास एक तरह से जनरल इंट्रोडक्शन हो गया कि आखिरकार liquid oral preparation क्या है, और इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो अलग-अलग सेपरेट करके डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। अब हम लोगों ने यहाँ पर क्या है, जैसे मोनोफेजिक और बायफेजिक, ठीक है ना, तो मोनोफेजिक और बायफेजिक को थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे हम लोग। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, हम्म, मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म, ठीक है ना, तो मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म की अगर हम बात करें तो monophasic dosage form refer to liquid preparation containing two और more component in one phase system. क्या हो गया ये, one phase system. It is represented by true solution. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रू सॉल्यूशन। मैं बता रहा था जैसे कि ये क्या होते हैं, ट्रू सॉल्यूशंस होते हैं। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। It is represented by true solution. और true solution is clear homogeneous mixture. फिर आ गया, जैसे मैंने बताया था कि हम बिल्कुल सॉल्यूशन बना हुआ रखा हुआ तो हम पहचान नहीं सकते कि उसके अंदर कोई चीज मिलाई गई है या नहीं मिलाई गई है, ठीक है। That is prepared by dissolving solute in suitable solvent. किसी सॉल्वेंट के अंदर हम सॉल्यूट को मिला करके, सुटेबल सॉल्वेंट मतलब जो उसको घोल ले अपने अंदर, ठीक है, हम लोग अपना सॉल्यूशन तैयार कर लेते हैं। The component of the solution which present in large quantity known as solvent, जो ज्यादा मात्रा में मौजूद है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट बोलते हैं। Whereas the component present in small quantity is termed as solute. और जो स्मॉल क्वांटिटी में मौजूद है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सॉल्यूट बोलते हैं। क्लियर? आगे आते हैं। अब इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो सिंपल मोनोफेजिक का मतलब क्या हो गया, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बता रहा था, एक तार हम सॉल्यूशन जब तैयार करेंगे तो हमें उसके अंदर केवल ऐसा लगेगा कि एक ही चीज है, उसके अंदर कोई चीज मिक्स नहीं है, बट एक्चुअल में मिक्स होता है उसके अंदर, है ना। एडवांटेज क्या है? It is easier to swallow, आराम से निगला जा सकता है, therefore easier, easier for children and old age people. जो बच्चे हैं जो दवा नहीं खा सकते हैं, ओल्ड एज पीपल हैं जो निगलने में दिक्कत होती है, उनके लिए फायदेमंद है। Facilitate absorption of drug faster, एक टैबलेट जाएगी पहले डिसइंटीग्रेट होगी फिर डिसॉल्व होगी, बट ये डायरेक्टली क्या है, एब्जॉर्ब हो जाएगी, ठीक है। कंपेयर किससे किया गया है? सॉलिड डोजेस फॉर्म से। ऑब्वियसली बात है, सॉलिड डोजेस फॉर्म पहले जाके टूटती है फिर दवाई निकलती है, ठीक है। अ, ठीक है। It is a homogeneous, therefore give uniform doses, uh, dose form than suspension और इमल्शन विच नीड शेकिंग। ये कैसे होते हैं? होमोजीनियस हैं, तो यह एक uniform doses, uniform dose provide करवाती है। अगर 10 एम एल लिया है तो उसके अंदर जितना कंटेंट बोला गया उतना होगा। किससे कंपेयर किया गया? सस्पेंशन और इमल्शन, जहां पर क्या हम लोग को हर बार हिलाना पड़ता है तो हो सकता है थोड़ी दवा कम ज्यादा हो जाए, बट इसमें ऐसा नहीं होगा। तो ये कहीं ना कहीं सस्पेंशन इमल्शन के ऊपर इसका बेनिफिट है। Simple and fast to formulate, बनाना काफी आसान होता है इसको। It can be administered by various routes, इसको हम कई तरीकों से ले सकते हैं। ओरल, पेरेंटरल, इंजेक्शन लगा के भी दिया जा सकता है। इनीमा, इनीमा होता है ना जो एनएस के थ्रू इंटेस्टाइन में पहुंचाया जाता है फॉर रेक्टल यूज। ओटिक, कान में ड्रॉप डाल सकते हैं। नेजल ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन, आंखों में ड्रॉप डाल लो, वो भी सोल्यूशन होता है। तो कई सारे रूट से हम लोग इसको बॉडी के अंदर पहुंचा सकते हैं, जिस तरह का इन्फेक्शन है, जिस तरह की प्रॉब्लम है, हम लोग वहां पर इसको इस तरीके से यूज कर सकते हैं। क्लियर है बातें? तो ये इसके हो गए एडवांटेज। डिसएडवांटेज की बात करें, they are bulky so difficult to transport and store. Obvious ही बात है, टैबलेट छोटी छोटी होती हैं, ये बल्कि होती हैं, तो ट्रांसपोर्ट करने में थोड़ी डिफिकल्टी तो है compare to solid dosage form. Water is commonly use vehicle which is prone to microbial growth. पानी जनरली इस्तेमाल होता है जिसके अंदर माइक्रोब्स ग्रो कर सकते हैं, तो ये इसका एक साइड इफेक्ट मतलब एक डिसएडवांटेज है। So addition of preservative is needed, हमको प्रिजर्वेटिव उसमें ऐड करने ही पड़ते हैं जिसकी कॉस्ट एक्स्ट्रा बढ़ जाती है। When expose to direct sunlight it may undergo hydrolysis. अगर डायरेक्ट सनलाइट, एक तुम सिरप को खुले खोल करके ऐसे, अ, धूप में रख दो और एक टैबलेट को धूप में रख दो, तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि सिरप बहुत जल्दी खराब हो जाएगा, टैबलेट जल्दी खराब नहीं होगी। तो कह रहा है when expose to direct sunlight it may undergo hydrolysis, hydrolysis हो सकती है। So need to store in cool and dark place, है ना, सनलाइट से डायरेक्ट ऑक्सीडेशन हो सकता है। हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस लिख सकते हो, ऑक्सीडेशन लिख सकते हो, ठीक है ना। Drug stability reduce by hydrolysis और ऑक्सीडेशन, ड्रग की स्टेबिलिटी रिड्यूस कर जाती है। So they have shorter expire date than solid dosage form, क्योंकि ये जितनी बार खुलता है हर बारी लाइट, सनलाइट या एयर पहुँचती है अंदर, तो उसका ऑक्सीडेशन चांस ज्यादा हो जाता है, तो इनकी एक्सपायरी डेट भी क्या होती है, छोटी होती है, जल्दी खराब होती है ये। Other major signs of drug instability are colour change, precipitation, microbial growth etcetera. दूसरी अगर हम बात करें किस तरह पहचाने खराब हो गया तो उसका कलर वगैरह चेंज हो जाता है, प्रेसिपिटेशन देखने को मिल सकता है। अ, जो होमोजीनियस मिक्सचर था उसके अंदर हमें छोटे-छोटे से पार्टिकल्स देखने को मिल सकते हैं, या माइक्रोबियल ग्रोथ हो जाएगी। तो इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि ये सिरप या जो प्रिपरेशन, लिक्विड प्रिपरेशन हमारी खराब हो गई है। अब जो मोनोफेजिक हम पढ़ रहे हैं उसकी क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें, classification of monophasic liquid dosage form, तो दो तरीके से है इसमें। पहला है liquid meant for internal administration, internal मतलब बॉडी के अंदर जाएगा, क्लियर है, बॉडी के अंदर सिरप, ठीक है, मिक्सचर्स हैं, एलिक्सिर्स है, लिंक्टस है, ये हम लोग क्या करते हैं बॉडी के अंदर जाएगा। Liquid meant for external administration, external की बात करें तो liquid applied to the skin, skin पर क्या क्या लगाते हैं, लोशंस, जैसे कि बॉडी लोशंस हैं, लिनिमेंट्स, कोलोइडियंस, पेंट्स। पेंट्स में अगर हम बात करें, अ, जो कॉमन चीजें उनका मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। लिनिमेंट्स वगैरह होता है जो अपना ऑयल वगैरह आता है जोड़ों के दर्द वगैरह के लिए, वो लिनिमेंट्स होते हैं। पेंट्स की बात करें, जैसे कि जब छाले वगैरह पड़ जाते हैं तो मुँह पर अंदर एक तरह का लिक्विड देता है डॉक्टर लगाने के लिए, वो पेंट होते हैं। Liquid used in mouth, gargle है, माउथ वॉशेस है, ठीक है। Liquid instilled into body cavities, वो लिक्विड जो बॉडी के कैविटीज जैसे नाक है, कान है, ठीक है, वहाँ पर डाला जाता है, तो ear drop, nasal drop, eye drop, enemas. तो इस तरीके से ये लिक्विड एक्सटर्नल यानी कि बॉडी के अंदर नहीं जाएँगे, हमारे ब्लड में नहीं जाके मिलेंगे, बॉडी के बाहर बाहर रहेंगे ये, ठीक है। तो फटाफट इनके हम लोग थोड़ा सा समझे मोनोफेजिक को और डिटेल में। तो सिरप का हम ऊपर भी एग्जांपल दे सकते हैं, सिरप का और अच्छे से डेफिनेशन समझे अगर, तो और अच्छे से और डिटेल में आएगा जब हम सिरप को सेपरेट पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो सिरप क्या है, aqueous preparation of 60 to 85% sucrose, इसके अंदर 70 से 80% इसके सॉल्यूशन में क्या रहेगा, सक्रोज रहता है, विद और without flavouring agents and medicinal substance, ठीक है, और साथ में क्या रहता है, मेडिसिनल सब्सटेंस रहता है। तो सिंपल सिरप की डेफिनेशन हम सबको पता है, हम लोग एक सिरप ही बेस लेंगे और मेडिसिनल सब्सटेंस डाल देंगे, हमारा सिरप तैयार हो गया है। Chlorpheniramine maleate syrup, chloral hydrate, ये एग्जांपल है सिरप के। Then elixirs, clear aromatic sweetened hydro alcoholic, इसके अंदर क्या रहेगा, अल्कोहलिक होता है ये, ठीक है, हल्का सा अल्कोहल की मात्रा रहती है इसके अंदर। सॉल्यूशन विद और without medicinal substance intended for oral use, इसका इस्तेमाल भी ओरल के लिए होता है, ओरल यूज में करते हैं, dexamethasone elixir. Then linctus, linctus कैसे हैं, ये विस्कस है, liquid and oral preparation that are generally prescribed for the relief of cough, codeine linctus, ठीक है। अब इसके जरा सा हम तुमको वो दिखाते हैं जहाँ से ये देखो, ठीक है। ग्रीन लिंक्टस जो लोग मेडिकल शॉप में बैठते हैं या हॉस्पिटल वगैरह जाते हैं, देखा होगा बड़ा कॉमन सिरप है, बड़ा अच्छा सिरप है खांसी का। देन डेक्सामिथासोन एलेक्सिर, ये एलेक्सिर है, ठीक है, और ये कोडीन लिंक्टस, ये बड़ा फेमस है, ठीक है ना, खांसी वगैरह के लिए काम में आता है। तो ये साथ साथ इसलिए दिखाता चल रहा हूं ताकि दिमाग में सेट हो जाए चीजें। लिंक्टस, एलेक्सिर और हम्म, अच्छा ठीक है, लिंक्टस हो गया, और सिरप, सिरप अच्छा सिरप तो नॉर्मली सभी है, ठीक है, ये भी सिरप है और ये लिंक्टस है, ये सिरप है ग्रीन लिंक्टस, ठीक है, ये एक्चुअली सिरप है ये, this is the syrup, this is elixir and this is codeine linctus. Clear है, बात समझ में आ रही है? आगे आए। अब गार्गल्स, हम सबको पता है गार्गल्स गर, गरारा करते हैं हम लोग, है ना। एक्वस सॉल्यूशन कंटेनिंग एंटीसेप्टिक, एक एक्वस सॉल्यूशन होता है, एक्वस मतलब पानी, जिसके अंदर पानी होता है, पानी के अंदर हम लोग क्या डाल देते हैं, एंटीसेप्टिक डालते हैं और एंटीबायोटिक डाल देते हैं और हमारी गार्गल बनके तैयार हो जाता है। Use to treat throat infection, गले के इंफेक्शन के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Available in concentrated form, concentrated form में भी अवेलेबल है, यानी कि जिसके अंदर मेडिसिन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, विद डायरेक्शन फॉर डाइल्यूशन। हम लोग करते क्या है, जब भी देखना कंसंट्रेटेड फॉर्म में होता है, एक ढक्कन लेते हैं, पानी में डालते हैं और फिर गरारा करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड है। डाइल्यूशन विद वार्म वाटर, हल्का गुनगुना पानी रहता है उसमें डाल देते हैं before use. Povidone iodine gargle, povidone iodine gargle, ये देखो पोविडीन आयोडीन गार्गल देखा होगा ये बहुत से लोगों ने। माउथ वॉश है ना, माउथ वॉश लिखा हुआ है, Listerine. And then Mendel's paint, जो पेंट की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, तो ये उसके डायग्राम है, मतलब जो मार्केट में ज्यादातर अवेलेबल है उसके मैंने पिक निकाल के यहाँ पे लगाई है। तो माउथ वॉश सबको पता है, ये भी एक्वा सोल्यूशन है विद प्लीजेंट टेस्ट, इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा होता है एंड ऑर्डर। बेटा देखो अगर दिमाग में सेट कर लोगे ना, अच्छा माउथ वॉश है, इसका टेस्ट ठीक होता है और खुशबू भी अच्छी होती है, क्लीन होता है, डीऑर्डराइज द बक्कल कैविटी, हमारा मुंह की बदबू को दूर कर देता है। तो ये चीजें दिमाग में ऐसे सेट कर लो, डेफिनेशन खुद से बना के लिख लोगे, याद नहीं करना कुछ भी, चीजों को पिक्चर दे रहा हूं मैं साथ साथ में, चीजों को सेट कर लो, डेफिनेशन अपने आप बन जाएंगी, ठीक है। तो क्लियर हो गया ये। Have antiseptic and astringent activity, इसकी एंटीसेप्टिक और एस्ट्रिंजेंट एक्टिविटी होती है। एस्ट्रिंजेंट पता है ना, पता है ना, पढ़ चुके हम लोग एस्ट्रिंजेंट, फटाफट बताओ क्या होता है एस्ट्रिंजेंट, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, एंटीसेप्टिक फिनॉल डेरिवेटिव्स, तो माउथ वॉश का यहाँ पे एग्जांपल दे दिया। थ्रोट पेंट, ये भी विस्कस थोड़ा गाढ़ा होता है, liquid preparation used for mouth and throat infection, example phenol glycerine compound iodine. तो ये थ्रोट पेंट है, गले के लिए ये भी इस्तेमाल होते हैं।
तो किस किस तरीके से मार्केट में अवेलेबल है, केवल नाम से कई बार क्या होता है चीजें समझ में नहीं आती है, तो मैंने यहाँ पे पिक्चर्स को प्रोवाइड करवाने की कोशिश की है। सिंपल चीजें हैं, फटाफट बस एक बार समझ लो और फिर उसको एक बार हिंदी में अपने दिमाग में सेट कर लो और डेफिनेशन फिर खुद से बना के आनी है। बिल्कुल रटने मत बैठ जाओ, हाँ याद करने को बैठ रहे हो, लगता है कि नहीं यही रटना है यही करना है, तो ये लिख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम्पल पक्का कर लेना साथ साथ में। नेक्स्ट है हमारे पास क्या, आई ड्रॉप। सबको पता है आई ड्रॉप्स क्या होते हैं, तो इसलिए उसका डायग्राम मैंने यहाँ नहीं दिया है। ये एक्वस होंगे या ऑयली सॉल्यूशन हो सकते हैं, intended for instillation in eye. और ये किस लिए बनाए जाते हैं, इन, क्या इंटेंशन होता है इनका, इंस्टिलेशन इन द आई, आंखों में डालने के लिए। एग्जाम्पल है टिमोलोल, मैलिएट आई ड्रॉप, कोई भी ले लोगे, एक, एक एग्जाम्पल दे दोगे। नेसल ड्रॉप नाक में डालते हैं, सबको पता है, इसलिए इसका डायग्राम नहीं दिया मैंने। एडमिनिस्टर्ड थ्रू द नोज, इसको हम लोग नाक एडमिनिस्टर्ड नाक में डाला जाता है टू ऑब्टेन लोकल इफेक्ट, ताकि लोकल इफेक्ट, नाक में जकड़न वगैरह है, नाक में कोई इन्फेक्शन वगैरह है तो उसको ठीक करता है ये। यूज ड्यूरिंग नेजल कंजेशन, जब नाक में जकड़न हो जाती है जुकाम की वजह से तब इस्तेमाल होता है। And upper respiratory tract problem, यहां से ऊपर ये थ्रॉट का नाक से जो नली गई है यहां से लेकर यहां तक कोई प्रॉब्लम होती है तब इसका इस्तेमाल हो रहा है। जैसे कि ऑक्सीमेटाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड <coughs> बहुत कॉमन है ये नेजल ड्रॉप। अब अनीमा कुछ लोगों ने नहीं देखे होंगे तो अनीमा का मैंने डायग्राम दिया है बेटा। ये एक तरह क्या होता है, सोल्यूशन होता है, इसके अंदर लिक्विड भरा होता है, ये आगे देख रहे हो ना, ये ये इतना पाइपिंग सी रहती है, इसको इस पाइपिंग को इतना हम लोग इंसर्ट कर देते हैं एनएस के अंदर और फिर इसको प्रेस कर देते हैं, और सारा लिक्विड एनएस से होता हुआ रेक्टम तक पहुंचता है। रेक्टम में क्या है, जो हमारा फीकल मैटर इकट्ठा हुआ है, कई बार वो बहुत टाइट हो जाता है, पॉटी नहीं हो रही होती है, तो ये लिक्विड जाकर के उसको डाइल्यूट करता है और फिर पॉटी इजीली हो जाती है। जनरली इसका काम ये होता है, फिर कुछ और भी पर्पस होते हैं इससे ये इस्तेमाल होता है, फिलहाल इसका मेन काम यही है। एक्वस और ऑयली सॉल्यूशन होता है that is introduce into the rectum and colon, ठीक है ना। एनएस से होता हुआ कहां पहुंचता है, रेक्टम, या कई बार क्या होता है थोड़ा पाइप से हम और अंदर तक जा भेजते हैं कोलोन तक, जब सब सफाई करनी होती है इंटेस्टाइन की। Colon via the anus for cleansing, therapeutic और डायग्नोस्टिक पर्पस। तो कई सारे पर्पस से इस्तेमाल होता है ये, क्लींजिंग क्लीन करने के लिए, थेरेपेटिक पर्पस से और डायग्नोस्टिक पर्पस, किसी भी तरीके से हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डिपेंड कर रहे, करता है कि ट्रीटमेंट क्या चल रहा है, ठीक है। ये खुद कोई मेडिसिन नहीं है बेटा, इसका मेन काम सफाई का ही है, इसका मेन काम सफाई का है। डायग्नोस्टिक पर्पस से अगर हम बात करूं तो डायग्नोस्टिक पर्पस से क्या मतलब है कि डायग्नोस में कैसे हेल्प करेगा। जब डॉक्टर लोग क्या करते हैं, एंडोस्कोपी करते हैं एनएस की, एनएस से होते हुए आंतों की, तो वो लोग एक पाइप लेते हैं, उसका एक कैमरा होता है, एनएस से वो अंदर डालते हैं। तो करना क्या होता है, इसको हम लोग क्या करते हैं, एनीमा लगा देते हैं, जो पेशेंट होता है तुरंत उसको पॉटी आती है तो उसका पूरा कोलोन रेक्टम वाला पार्ट पूरा साफ हो जाता है, जिससे कि जब डॉक्टर एंडोस्कोपी करेगा तो उसमें फीकल मैटर सामने नहीं आएगा ज्यादा, तो इजीली एंडोस्कोपी हो पाएगी, ठीक है ना। क्लींजिंग वाला पार्ट तो हो ही गया। ओके, नेक्स्ट है लिनीमेंट। तो देखो बेटा यहाँ सिंपल समझो, ये सबने देखा होगा झंडू का आजकल एड वगैरह भी रहता है करके, जोड़ों के दर्द वगैरह के लिए रहता है, तो ये लिनीमेंट्स होते हैं, ठीक है, टॉपिकल एनाल्जेसिक एंटी इंफ्लेमेटरी, ये मसल्स वगैरह थोड़ा सा एब्जॉर्ब होकर के अच्छा वर्क करता है, तो ये लिनीमेंट्स हैं। लोशन, बेबी लोशन हो चाहे बॉडी लोशन है, वो लोशन होते हैं वो, और माउथ पेंट, ठीक है ना, जो मुंह में बताया छाले वाले होते हैं तो मुंह पे लगा लेते हैं। तो ये देखो डायग्राम देखने से चीजें दिमाग में सेट होगी। अच्छा, ये सब बेटा किसके अंदर आते हैं? liquid oral preparation के अंदर, और सबके सब सोल्यूशन है, ठीक है। और सबके साथ फिलहाल यहां पर क्या चल रहा है, मोनोफेजिक है, तो सबके सब क्या है, ट्रू सोल्यूशन है, सबके सब क्या है, ट्रू सोल्यूशन है। आप लिक्विड को बाहर निकालोगे तो आपको उसके अंदर कोई चीज दिखाई नहीं पड़ेगी, सब उसके अंदर अच्छे से मिक्स हो रखा है, ठीक है। लिनिमेंट क्या है? ऑयली लिक्विड। अच्छा, बेस जो है हम लोग डिपेंड करता है जो हमारा मेडिकामेंट है, जो मेडिसिन है, जो हमारा केमिकल है, वो पानी में डिजोल्व हो रही है या तेल में डिजोल्व हो रही है। तो पानी में डिजोल्व होगा तो बेस पानी का ले लेंगे, तेल में डिजोल्व होगा तो बेस हमारा ऑयल हो जाएगा, ठीक है। Oily liquid preparation intended for external application, oily liquid preparation है ये, जिसकी मंशा क्या है, जिसको हम लोग किस लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, इंटेंडेड फॉर एक्सटर्नल एप्लीकेशन, बाहरी इस्तेमाल करेंगे विद रबिंग, थोड़ा सा रगड़ेंगे इस तरीके से, rubbing action to the affected area, जहां जहां पे अफेक्टेड है। Use to relief pain and stiffness, इसको यूज करते हैं ताकि पेन से छुटकारा मिल जाए और जकड़न, स्टिफनेस, जो जकड़न वगैरह है उससे हमें राहत मिल जाए। Such as from muscles spasm, जो मसल्स के स्पैस पड़ गए, स्पैस मतलब जो दर्द हो रहा है, एंड आर्थराइटिस, है ना, जोड़ों का दर्द होता है। लोशन टॉपिकल प्रिपरेशन, ये भी टॉपिकल प्रिपरेशन है, ऊपर लगाया जाता है। With a low to medium viscosity, इसकी लो से लेके मीडियम विस्कोसिटी होती है, विस्कोसिटी बहुत ज्यादा नहीं है। Use to moisturise dry skin, ठीक है, ड्राई स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए होता है, जैसे कि कैलामाइन लोशन है या बेबी लोशन है। पेंट्स, पेंट्स क्या है? Solution use to sterilise the skin, skin को स्टरलाइज करने के लिए, एक तरह से साफ करने के लिए हो गया। एग्जाम्पल क्या है? बीटाडीन एंटीसेप्टिक पेंट और मेजेंटा पेंट, ठीक है। तो ये पेंट है हमारे पास, अलग अलग तरह के पेंट होते हैं। तो ये सब के सब क्या है? मोनोफेजिक वाले थे, क्लियर है। नेक्स्ट इसके अंदर जो हेडिंग आती है हमारे पास, ठीक है, बायफेजिक को हम अलग चैप्टर में क्लियर, उसको थोड़ा सा अलग से ले लेंगे बाद में। फिलहाल क्या है, मोनोफेजिक जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बायफेजिक को अलग से बाद में पढ़ेंगे। तो मोनोफेजिक, और अब उसमें हम लोग क्या ले ले रहे हैं, सॉल्यूशन, क्योंकि मोनोफेजिक के अंदर ही क्या आ जाते हैं हमारे पास, सॉल्यूशन आ जाते हैं। तो सॉल्यूशन क्या है, solutions are defined as liquid dosage form prepared by dissolving active ingredients in an aqueous और नॉन एक्वस सॉल्वेंट, ठीक है ना। जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं, सॉल्यूशन तो पता ही है ना, पानी के अंदर नमक डाला, घोल दिया, सॉल्यूशन बन गया। तो यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक हमारा या तो एक्वस मीडियम होगा, एक्वस मतलब पानी, या नॉन एक्वस होगा, पानी ना होकर के ऑयल वगैरह हो सकता है, कोई और चीज हो सकती है, ठीक है। उसके अंदर हम लोग क्या कर देंगे, अपना मेडिसिन को डिसॉल्व कर देंगे और हमारा सॉल्यूशन बनके तैयार हो जाता है। क्लासिफिकेशन की बात करें सॉल्यूशन की, तो कई तरीके से हम इसे क्लासिफाई कर सकते हैं on the basis of type of solvent. हमने कौन सा सॉल्वेंट इस्तेमाल किया है? एक्वस सॉल्यूशन, अगर हम लोग पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। Solution that contain water as solvent, अगर पानी को एज ए सॉल्वेंट इस्तेमाल किया है तो aqueous solution are called as aqueous solution. For example sugar in water, simply sugar को पानी में डाल दो, सॉल्यूशन बनकर तैयार हो गया। Non aqueous solution, solution that contain solvent other than water, पानी के अलावा कोई और चीज हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, अल्कोहल है, ईथर है, ऑयल है, कुछ भी है। For example ethanol, ethyl ether etcetera are called as non aqueous solution. Aqueous मतलब पानी, नॉन एक्वस मतलब जहाँ पानी नहीं है। On the basis of concentration, concentration बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड है, जैसे कि मैंने बताया गार्गल करते हैं तो बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड होता है, हम उसको मिला लेते हैं, डाइल्यूट करते हैं, फिर गार्गल करते हैं कि डाइल्यूट है एकदम, ठीक है। कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन पहली category, the solution with greater proportion of solute. यहाँ पे सॉल्यूट भाई कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेशन का मतलब सांद्रता, यानी कि सॉल्यूट बहुत ज्यादा मात्रा में है, is called a concentrated solution. For example concentrated almond extract, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे वो है। Dilute solution, the solution with less proportion of solute, इसके अंदर क्या है, सॉल्यूट काफी कम मात्रा में होगा, is called a dilute solution. For example dilute ammonia solution, ये एग्जांपल है, ठीक है ना। सैचुरेटेड सॉल्यूशन, जिसके अंदर हम अब और मेडिसिन को ऐड या और सॉल्यूट को ऐड नहीं कर सकते। Solution in which no more solute can be no more solute can be added at given temperature is called a saturated solution of, for example simple syrup. At a given temperature, temperature बढ़ाएँगे या घटाएँगे तो चीजों में डिफरेंस आ सकता है। अगर एक टेम्परेचर है 25 डिग्री सेंटीग्रेड है सपोज, उस पर हम सॉल्यूट डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, एक टाइम के बाद सॉल्यूट एक्स्ट्रा डिसॉल्व होना बंद हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम कहेंगे सैचुरेट हो गया, अब इसके अंदर और नहीं घुलेगा, जो डालोगे घुलेगा ही नहीं, पड़ा रहेगा ऐसे ही। अनसैचुरेटेड, जिसके अंदर हम लोग अभी और गुंजाइश है कि आधी चम्मच चीनी और डाल दे तो ये और घुल जाएगी, ठीक है ना। तो unsaturated solution are solution in which more solute can be dissolve, और सॉल्यूट को हम लोग डिसॉल्व कर सकते हैं at a given temperature, is called as unsaturated solution. For example aqueous iodine solution, ठीक है, एग्जांपल दे दिया यहाँ पर। तो ये हम लोग कई तरीके से इसको क्लासिफाई कर सकते हैं, सिर्फ दिमाग में रखनी है बातें। On the basis of route of administration, oral solution, topical solution, solution instilled into the body cavity और पेरेंटल सॉल्यूशन। अगर सॉल्यूशन का क्लासिफिकेशन आता है तुम्हारे पास और आता है और तुम्हें लिखना पड़े तो तुम लोग ये वाला लिखोगे, ठीक है। <laughs> बात समझ में आ गई। अगर तुम्हारे पास रूट, तो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन वाला क्लासिफिकेशन ही लिखोगे, ये ज्यादा बेटर है। Now preparation of solution, solution को प्रिपेयर कर, कैसे करते हैं, तो मैंने जैसे बताया सिरप है, इमल्सन है, लिनीमेंट है, ये सब के सब क्या है, सोल्यूशन है। तो इनको चार स्टेप में तैयार करेंगे हम लोग, क्योंकि हर किसी के थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है। तो बेसिक चार स्टेप है। प्री फॉर्मुलेशन ऑफ सोल्यूशन, हम सबसे पहले एक सोल्यूशन बना लेंगे। फिर फॉर्मूला सेटअप, कौन क्या क्या इंग्रेडिएंट मिलाने हैं। Selection of method of preparation, किस तरीके से हम उसे प्रिपेयर करेंगे। और फाइनली इवोल्यूशन ऑफ प्रोडक्ट, जब प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया है, क्या वो सही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है उसके अंदर, उसे एवोल्यूएट करेंगे। क्लियर है? तो इसको हम बारी बारी से जैसे जैसे हमारे टॉपिक आएंगे, सिरप और जो, अ, हमारे सिलेबस में है उसके हिसाब से हम इन चार स्टेप को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम डिस्कस नहीं कर रहे, वरना यहाँ पे बहुत बड़ा डिटेल हो जाएगा ये। अब कुछ क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट होते हैं जो हम सोल्यूशन वगैरह बना लेते हैं, तो किस तरह से हम क्वालिटी कंट्रोल का टेस्ट करते हैं, तो ऑर्गेनोलेप्टिक, ठीक है, organoleptic test include evaluation of solution preparation for visual appearance, colour, taste, colour, taste, odour, labelling, है ना, ये सब चीजें देखते हैं ऑर्गेनोलेप्टिक में, जो हमारे सेंसेस हैं, कलर देख लेंगे, टच चख के देख लेंगे, ठीक है, कलर टेस्ट ऑर्डर सूंघ के देख लेंगे, क्या वो जो हमारा स्टैंडर्ड, अ, सोल्यूशन है उससे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। सिंपल। ऐसे solution preparation are assayed using titrimetry, हम ऐसे करते हैं, डिटेल में जांच कर लेते हैं उसकी। Colorimetry, UV spectro, uh, photometry method to check the percentage of drug content, है ना, कितना ड्रग है उसके अंदर, पर 5 एम एल में कितना ड्रग आ रहा है, पर 10 एम एल में कितना ड्रग है, जो 100 एम एल सिरप हम ले रहे हैं, शीशी में भर रहे हैं, उसमें कितना ड्रग है। तो ऐसे कर लेते हैं, देखते हैं कि हाँ 100 एम एल में इतना ही ड्रग आ रहा है जितना हमने बोल रहे हैं। पोरेबिलिटी टेस्ट, ठीक है ना, prepared solution are tested to determine pourability by measuring the flow time and flow rate. हम लोग उसको ऐसे पोर करते हैं ना, सिरप को लिया ऐसे डालेंगे तो मशीन होती है पूरा, उसमें कितनी देर में पूरा 100 एम एल सिरप निकल के बाहर आ गया, किस रेट से बाहर आया, तो पोरेबिलिटी, जब अगर उसको गिराएंगे तो उसका फ्लो रेट क्या है, ये सब चीज चेक करनी पड़ती है बेटा, जरूरी होता है। Viscosity, Viscosity of solution preparation is determined by using various viscometers such as Ostwald viscometer और Brookfield viscometer. कितना गाढ़ा है हमारा सॉल्यूशन, उसको चेक करेंगे। Clarity test, a liquid is considered clear if it is clear, if it is, if its clarity is the same as that of the solvent used for preparing the solution. इसको क्लियर, लिक्विड को क्लियर तभी माना जाता है कि जो हमारा सोल्यूशन था मिक्स करने के बाद वो बिल्कुल सोल्यूशन जैसा ही दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि उसके अंदर कुछ मिलाया नहीं है, तो ही हम उसे क्लियर मानेंगे, ठीक है। Clarity of solution preparation can also be determined by using clarity test apparatus. कुछ क्लैरिटी टेस्ट एपरेटस भी होते हैं जिसको कि हम लोग क्या करते हैं, जिसकी हेल्प से हम लोग इसको चेक कर सकते हैं। अदरवाइज सिंपल सॉल्यूशन सॉल्वेंट का कलर और सॉल्यूशन का कलर देख लेते हैं, दोनों मैच कर गए तो मतलब क्लियर है। पीएच टेस्ट कर लेते हैं। तो pH for this solution is checked by using simple litmus paper और बाय यूजिंग पीएच मीटर। कितना पीएच रखना है हमें वो भी चेक हो जा-, किया जाता है। सरफेस टेंशन देखी जाती है, सरफेस टेंशन और solution, surface tension of solution is a physical property. ये क्या है? Physical property determined by using various instrument such as स्टेलेगो, stalagmometer, ठीक है ना। सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन है ना, फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है, फिजिकल प्रॉपर्टी है, तो वो चेक किया जाता है कितना सरफेस टेंशन है। ये सब प्रॉपर्टी बेटा देखी जाती है, अदरवाइज मेडिसिन प्रॉपर काम नहीं करती है। स्टेबिलिटी, स्टेबल है कि नहीं है, ऐसा नहीं है चार दिन रखने के बाद खराब हो जाए। Solution preparation can be tested for short term and long term duration against different temperature, light and humidity condition, है ना। अलग अलग सैंपल ले लेते हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह, अलग अलग टेम्परेचर दिया जाता है, अलग अलग ह्यूमिडिटी कंडीशन दी जाती है, नमी वाला पार्ट हो गया, लाइट प्रोवाइड करवाई जाएगी, देखा जाएगा कि अगर इतनी लाइट दी जा रही है तो कितने दिनों में खराब हो जा रहा है, तो चेक करते हैं इसकी stability. Relative density, relative density of the solution is a physical property determined by using pycnometer और डेंसिटी बोतल। ये भी एक फिजिकल प्रॉपर्टी है, फिजिक्स का पार्ट है, तो इसको हम डिटेल में नहीं देखेंगे यहाँ पर। माइक्रोबियल लिमिट टेस्ट, कितने माइक्रोब्स हैं उसके अंदर या क्या ग्रोथ रहनी चाहिए। This test is perform to check whether the solution contain any micro organism और नॉट। तो यहाँ पे चेक किया जाता है कि कोई इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ तो नहीं हो रही है, और अगर हो गई है तो वो क्या हार्मफुल है कि नहीं है, वो सब चीजें यहाँ पे चेक कर ली जाती हैं। तो बेटा ये सारे टेस्ट किए जाते हैं, समझ रहे हो ना, बहुत सारे टेस्ट हैं यहाँ पर। एक सोल्यूशन जब बन जाता है तो उसको पास होने के लिए, मतलब इसे कहते हैं ना कि हम लोग उसका जो क्वालिटी एश्योरेंस है वो तभी मैच होगा जब ये इन सब टेस्टों में ये पास होता है। क्लियर है बातें? और ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है। तो बेटा करना क्या है, इसको अच्छे से रिवाइज करना है। बहुत सारे टर्म्स अब आने वाले हैं और सिंपल है चीजें, बहुत टफ नहीं है। बेसिक प्रोसेस है, मैन्युफैक्चरिंग वाली जो है होती है, बेसिक चीजें हैं, बहुत ज्यादा टफ नहीं है वाला टॉपिक है ना, ओरल वाला। तो एक कॉन्सेप्ट माइंड में सेट कर लोगे और एक डेफिनेशन का डिफरेंस चेक कर लेना पक्के से कि किसकी डेफिनेशन में क्या हमें लिखना है स्पेशली, बस काम हो जाएगा, ठीक है ना। पीडीएफ का लिंक मिल ही जाता है, मिल रहा होगा लगातार। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, ये अपना मस्त शानदार सा ऐप है जिसका आप लोग यूज कर सकते हो और ढेर सारी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है ना। बात बाकी पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.